नमस्कार, आप देख रहे हैं gardening Aesthetics, मैं हूं Anita Dinesh. मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर फ्रेंड्स ऐसे हैं जो मुझे फॉलो ही सिर्फ इसलिए करते हैं क्योंकि उनको रेयर एग्जॉटिक प्लांट के कलेक्शन में इंटरेस्ट है और वो चाहते हैं कि उनका कलेक्शन भी अच्छा हो, रिच हो। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको प्लांट में बहुत इंटरेस्ट होता है और उनको प्लांट पे पैसे खर्च करने में भी अच्छा लगता है, पर उनको ये नहीं पता होता है कि जिस क्लाइमेटिक रीजन में, जिस क्लाइमेटिक जोन में वो रह रहे हैं, वहाँ पर ये प्लांट चलेंगे भी कि नहीं चलेंगे।
मनीप्लांट, pothos या एपीप्रेमनम ऐसे प्लांट्स हैं, चाहे आपको प्लांट का शौक हो या ना हो, ज़्यादातर घरों में मनीप्लांट ज़रूर लगा होता है और बहुत सारे लोग इनको पानी की बॉटल्स में, ग्लास जार्स में लगाते हैं। और जब उनके हाथ में मनीप्लांट की ये एग्जॉटिक और डेलिकेट वैरायटीज़, हाइब्रिड वैरायटीज़ आती हैं जो कि हाईली वेरीगेटेड होती हैं, तो वो उनको बिल्कुल उसी तरह केयर करने लगते हैं जैसे कि वो नॉर्मल pothos यानी कि मनीप्लांट की करते हैं, जिनमें कि jade pothos और golden pothos शामिल हैं। पर ये प्लांट केयरिंग में बिल्कुल फ़र्क है।
और आप अगर नॉर्थ इंडिया में रहते हैं, दिल्ली एनसीआर में रहते हैं, तो इन प्लांट को आसानी से ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि मैं इन प्लांट को सालों से हैंडल कर रही हूँ और यहाँ की क्लाइमेट में क्या सावधानी रखनी है ये मैंने सीखा है, समझा है और ये आपको बताऊंगी, ताकि जब अगली बार आप इन प्लांट वैरायटीज़ में पैसे डालें तो आपके पैसे बर्बाद नहीं हो, व्यर्थ नहीं जाएं और साथ ही साथ आपको फेलियर का सामना ना करना पड़े। तो चलिए देर नहीं करते हैं, जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं।
आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं pothos यानी कि मनीप्लांट या फिर एपीप्रेमनम की उन तमाम वैरायटीज़ के बारे में जो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में हैं। और ये वैरायटीज़ हाइब्रिड वैरायटीज़ होती हैं जो कि रखरखाव में नॉर्मल मनीप्लांट यानी कि pothos के मुकाबले, jade या golden pothos के मुकाबले थोड़ी ट्रिकी होती हैं। उनको संभालने का और उनको रखने का तरीका थोड़ा अलग होता है। पर हम अगर उनको सामान्य मनीप्लांट की तरह ट्रीट करते हैं तो नतीजा ना उनमें ग्रोथ अच्छी होती है, ना ही उनकी पत्तियों की सेहत अच्छी होती है, और तो और इनके वेरिएशन भी कम होने लगते हैं। ये सारी ही जो वैरायटीज़ हैं pothos यानी कि मनीप्लांट एपीप्रेमनम की, ये सारी की सारी स्लो ग्रोइंग है। Glacier pothos, marble queen pothos, pearl and jade pothos, njoy pothos, manjula pothos, इन pothos की जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो ऑलमोस्ट सिमिलर हैं और इनकी सनलाइट की, वाटरिंग की, तमाम तरह की जो रिक्वायरमेंट हैं वो सिमिलर हैं। सबसे पहली चीज़ तो बहुत सारे सब्सक्राइबर फ्रेंड्स ने पूछा कि उनके N'joy marble queen glacier pothos बहुत स्लो ग्रो हो रहे हैं। तो टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये तमाम जो वैरायटीज़ हैं ये हाइब्रिड वैरायटीज़ हैं, डेलिकेट वैरायटीज़ हैं और बहुत ही ज़्यादा स्लो ग्रोइंग वैरायटीज़ हैं। और ख़ास करके तब जब आपने इनको लो लाइट एरिया में रख दिया, इनमें वाटरिंग ज़्यादा कर दी, तब तो इनके ख़राब होने के, इनके बहुत ज़्यादा स्लो ग्रो होने के चांसेस होते हैं और उतनी फुलर बास्केट हैप्पी और हेल्दी भी नहीं दिखेंगी। इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि neon pothos के अलावा इन सारी वैरायटीज़ को आपको मॉडरेटली सनलाइट एरिया में रखना है। अब मॉडरेट का मतलब क्या है? यानी कि मई, जून, जुलाई के महीने में हमारे यहाँ दोपहर में 12 बजे से लेकर के 4 बजे तक जो धूप होती है उससे तो इनको बचाना है, पर इसके अलावा आप एकदम ठीक धूप वाले एरिया में इनको रखें और तभी आप देखेंगे कि इनकी ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। खास करके ऐसी बालकनी में जहां इनको धूप मिल रही हो, ऐसे ओपन एरिया में जहां इनको अच्छी धूप मिल रही हो। ओपन एरिया में अगर आप रखेंगे तो नॉर्थ और ईस्ट इनके लिए बेस्ट डायरेक्शन है। खुले आसमान के नीचे नॉर्थ और ईस्ट में अगर आप इनको रखेंगे तो ये बहुत अच्छे से ग्रो होंगे और इनकी पत्तियों का साइज़, इनकी पत्तियों की हेल्थ और इनके वेरिएशन के पैटर्न बहुत ज़्यादा अच्छे रहेंगे। और अगर आप कवर्ड एरिया में रखना चाहें तो साउथ और वेस्ट के कवर्ड एरिया जहां पर ऑब्स्ट्रक्शन के संग धूप आती हो, वो इन प्लांट्स के लिए बहुत ही अच्छे हैं, वहां पर ये अच्छे से ग्रो होते हैं। अब सबसे पहले सॉयल से रिलेटेड बात कर लेते हैं। नॉर्मल pothos के मुकाबले मनीप्लांट एक ऐसा प्लांट है जिसको आप कैसे भी लगा देंगे ये ग्रो होने लगता है। पर ये जो डेलिकेट हाइब्रिड वैरायटीज़ हैं इनके बारे में आपको दो तीन चीज़ें बहुत ध्यान रखनी है अगर आप मिट्टी की बात करेंगे। एक तो कोशिश करें कि इनको एक अच्छे अरॉइड पॉटिंग मिक्स में लगाएं, यानी कि जो कि ग्रिटी हो, उसमें एयरेशन प्रॉपर हो, पानी रुकता नहीं हो, पर बाय द सेम टाइम नमी बनी रहे। उसके लिए आपको दो चीज़ें आप कर सकते हैं, या तो आप मिट्टी में मॉस, कोकोपीट जैसी चीज़ें मिलाइए और या फिर ऊपर एक मॉस की लेयर बना दीजिए जो नमी को अंदर बना के तो रखे पर प्लांट में ओवर वाटरिंग भी ना हो, क्योंकि इसको अगर आप कम पानी डालेंगे पत्तियां ड्रूपी होंगी, जैसे ही आप पानी डाल देंगे ये वापस अपने शेप में आ जाएंगी। पर अगर आप इसमें ज़्यादा पानी डाल देंगे तो आपकी मनीप्लांट की ये जो डेलिकेट वैरायटीज़ हैं ये ख़राब होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। इनकी पत्तियां आधी जली जली हो जाएंगी और ऊपर से इस तरह से ब्राउन हो जाएंगी, पत्तियों में रौनक नहीं रहेगी। इसलिए आपको हमेशा ये ध्यान रखना है कि इनमें पानी ज़रूरत से ज़्यादा बिल्कुल नहीं पड़ना चाहिए और मिट्टी में बहुत ज़्यादा कोकोपीट भी नहीं मिलानी है। आप उसको सिर्फ इतना मिलाइए ताकि वो मिट्टी में थोड़ी सी मॉइस्चर को भी बनाए रखे, प्लस साथ ही साथ मिट्टी को हार्ड बाइंड ना होने दे।
और अगर आप चाहते हैं कि मॉइस्चर के लिए या मिट्टी को न्यूट्रिटिव बनाने के लिए आप इसमें एक बड़ा स्कूप भर करके लकड़ी के कोयले का चूरा डाल सकते हैं, वो इनको एक तो लंबे समय तक न्यूट्रिएंट भी प्रोवाइड करता रहेगा और साथ ही साथ उसकी वजह से मिट्टी में पर्याप्त नमी भी बनी रहेगी। और आप ये देखिए, अगर आप अपने एपीप्रेमनम की तमाम वैरायटीज़ में एक स्कूप भर के वुड चार डाल देते हैं, वुड चारकोल डाल देते हैं, तो आप देखिए आपके प्लांट की जो पत्तियां हैं वो हमेशा सधी हुई, खड़ी, शाइनी और चमकदार रहेंगी। ये हमेशा ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा पानी इनका दुश्मन है। जहां आपने ज़्यादा पानी डाला वहीं आपकी ये वैरायटीज़ ख़राब होने लगेंगी। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान रखनी है सनलाइट से रिलेटेड। इन प्लांट्स को अगर आप लो लाइट में रख देंगे तो इनका वेरिगेशन ख़त्म होने लगेगा, इनमें ग्रीन पत्तियों की तादाद बढ़ने लगेगी। पर इनको फुल अच्छी लाइट चाहिए, चमकदार रोशनी, जिससे इनकी पत्तियों की खूबसूरती बनी रहे। क्योंकि मैंने ये देखा है कि मैंने खुद भी इन वैरायटीज़ को अगर जब अपनी कवर्ड बालकनी में लगाया है तो उनकी जो पत्तियों की खूबसूरती, उनकी ग्रोथ, उनकी हेल्थ है वो फ़र्क है। पर जहाँ मैंने इनको ओपन एरिया में लगाया हुआ है वहाँ पर इनकी जो बास्केट्स हैं वो बहुत ज़्यादा फुलर है, उनकी ग्रोथ भी थोड़ी तेज़ है और देखने में तो अच्छे हैं ही, साथ ही साथ वेल मेंटेन्ड भी हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो अक्सर लोगों को लगता है, लोगों को लगता है क्योंकि इनके प्लांट स्लो ग्रो हो रहे हैं और उसमें आप फर्टिलाइज़र डालेंगे तो आपके प्लांट की ग्रोथ अच्छी हो जाएगी। ये एक सबसे ट्रिकी चीज़ है जो आपको हमेशा ध्यान रखनी है। एक तो आपको अपने प्लांट में मिट्टी बनाते समय ऑर्गेनिक मैन्योर बहुत अच्छी तादाद में डालना है, क्योंकि इस प्लांट की, इन प्लांट्स की ग्रोथ का मेजर दारोमदार अच्छे ऑर्गेनिक मैन्योर पे होता है। और अगर आप उसमें थोड़ा वुड चार ऐड करेंगे तो वो ऑर्गेनिक कंपोस्ट के क्वालिटी को और इन्हेंस कर देगा और आपके प्लांट को अच्छी तादाद में लंबे समय तक न्यूट्रिएंट मिलते रहेंगे। ज़रूरत से ज़्यादा हाई नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र इन प्लांट्स की पत्तियों में वेरिगेशन को ख़त्म कर सकता है और इनकी पत्तियां जली हुई और छोटी ऐठी हुई होने लगेंगी। जैसे एन पी के ट्वेंटी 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 बिल्कुल भी मत यूज़ करिए। नाइनटीन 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 अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो बहुत ही थोड़ी माइल्ड क्वांटिटी में पानी में डाइल्यूट करके उसको डालिए। और सीवीड फर्टिलाइज़र या कोई और दूसरा माइक्रो न्यूट्रिएंट फर्टिलाइज़र जब यूज़ करते हैं तो उनको कोशिश करिए कि ग्रैन्युलर हो। ग्रैन्युलर का देने का फ़ायदा ये होता है कि ये स्लो रिलीजिंग होता है, धीरे धीरे वो ग्रैन्यूल्स गलते रहते हैं over the period of time. ये जबकि आप लिक्विड अगर सीवीड या लिक्विड माइक्रो न्यूट्रिएंट डालेंगे तो वो तुरंत प्लांट की रूट्स तक पहुंचता है और कई बार ज़्यादा क्वांटिटी होने से आपके प्लांट की पत्तियों को जला सकता है। अगर आपका छोटा हैंगिंग बास्केट है तो छः सात ग्रैन्यूल से ज़्यादा मत डालें, बड़ा हैंगिंग बास्केट है तो दस बारह ग्रैन्यूल से ज़्यादा मत डालें।
अब एक सवाल जो बहुत सारे सब्सक्राइबर फ्रेंड ने पूछा है कि जब हम propagate करते हैं, कटिंग्स लगाते हैं तो क्यों नहीं लग रही हैं। एक बात जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट देखनी है, मैंने पहले भी बताया कि ये स्लो ग्रोइंग वैरायटीज़ हैं, बहुत ज़्यादा धीरे बढ़ती हैं। ऐसे में अगर आपने इनकी कटिंग को ज़्यादा नोड वाली कटिंग्स निकाल के लगा दी तो वो बिल्कुल भी नहीं लगेंगी और या फिर नए सिरे से लगेंगी, यानी कि पहले तो उसकी सारी पत्तियां डिकम्पोज होंगी, ख़राब होंगी, फिर उसमें नए शूट्स धीरे धीरे निकलेंगे, जो कि एक बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा। सिंगल नोड की इस तरह की छोटी कटिंग्स को सिर्फ लगाइए। आप इनको पानी में भी propagate कर सकते हैं, मिट्टी में भी लगा सकते हैं, पर मिट्टी में लगाना इसलिए बेहतर है क्योंकि उससे वेरिएशन के जो पैटर्न्स हैं वो बने रहेंगे। और अगर आप इनको पानी में लगा करके अंदर रखेंगे तो इनके पत्तियों के वेरिएशन उतने अच्छे बिल्कुल नहीं दिखाई देंगे। या तो फिर आप इनको बहुत ही हाई क्वालिटी हाई वोल्टेज की फ्लोरेसेंट लाइट के नीचे रखिए, तब तो ये अपना वेरिएशन मेंटेन रख पाएंगे। अगर आप इनको पानी में भी लगाना चाहते हैं तो आप लेका बॉल्स को यूज़ कर सकते हैं और उनमें भी लगा करके प्लांट्स को आउटसाइड रख सकते हैं। लेका बॉल्स पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है जो आपको ऊपर उसका लिंक आता हुआ मिलेगा, उसको देख करके आप लेका बॉल्स में भी इनकी छोटी कटिंग्स लगा सकते हैं, अच्छे से ग्रो होती हैं। जो Pearl और jade और njoy pothos हैं उनके बारे में लोग कहते हैं पत्तियां बहुत छोटी होती हैं, तो ये जब आप इनकी लंबी नीचे ट्रेल्स जाएंगी तो पत्तियां छोटी होती जाएंगी, क्योंकि टिप पर न्यूट्रिएंट जैसे जैसे बढ़ता जाता है प्लांट कम होते जाते हैं। उसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि नीचे से ट्रिमिंग करते रहें, उसकी सिंगल नोड निकाल के नए प्लांट्स बनाते रहें और नए जो अंदर से मिट्टी से सटी हुई जगह से जो नए शूट्स निकलेंगे वो थोड़े बड़ी पत्तियों वाले होंगे, उनकी पत्तियां ज़्यादा हेल्दी भी होंगी।
बात कर लेते हैं वाटरिंग की। pothos की इन हाइब्रिड वैरायटीज़ को पानी आपको तभी देना चाहिए जब ये ऊपर की डेढ़ इंच की मिट्टी पूरी तरह से सूख जाए और रेगुलर मिस्टिंग का इन पे बहुत अच्छा असर पड़ता है। इसलिए प्लांट को वीक में गर्मियों में दो बार पानी दें और रेगुलर मिस्टिंग करें और सर्दियों में वीक में दो तीन बार मिस्टिंग करें और सप्ताह में एक बार थोरोली वाटरिंग करें और इससे आपके ये जो pothos हैं ये हेल्दी बने रहेंगे, इनकी पत्तियां भी अच्छी होंगी, इनकी पत्तियां जली और ब्राउन एजेस वाली भी बिल्कुल नहीं होंगी।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी गुजारिश है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि जो भी मैं अपडेट करूं वो आप तक पहुंचे। मेरे वीडियोस पसंद आने पर उन्हें लाइक करना, उन पर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूला करें और साथ ही मेरे वीडियोस के लिंक अपने gardening लविंग फ्रेंड्स के संग बिल्कुल शेयर करें। और आपकी कोई भी gardening रिलेटेड क्वेरी हो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछें और मैं हर क्वेरी का जवाब देने की कोशिश करती हूँ। Thank you very much.